जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आज के इस video में मैं आपको जो यहाँ पर बताऊंगा वह है पूर्णांक। आखिर यह पूर्णांक होता क्या है, पूर्णांक हम किसे कहते हैं। तो video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप यहाँ पर इजीली समझिएगा। तो पूर्णांक हम किसे कहते हैं, पूर्णांक है क्या, पूर्णांक से आप क्या समझते हैं, पूर्णांक हम किसको कहते हैं, तो यही सब आज के इस video में हम क्लियर करेंगे। तो आप video को यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। और हाँ गाइज, मैं जो यहाँ पर बताऊंगा ना, आप ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे। और हाँ साथ ही समझना और न समझना ना तो सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने परिभाषा लिख के रखा है, आप समझिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि सभी धनात्मक संख्या एवं सभी ऋणात्मक संख्या और साथ ही जीरो के समूह को ही हम क्या कहते हैं, पूर्णांक संख्या यहाँ पर हम कहते हैं। तो क्या आपको समझ आई? यह आपको बिल्कुल नहीं आया। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, और मैं आपको चलता हूं अब अगले दुनिया में और कैसे इसको समझना है, चलिए आप यहां पर ध्यान दीजिए। तो यहां पर आप देखेंगे तो आपको लिखा हुआ कि धनात्मक संख्या ये आखिर है क्या। तो अब समझते हैं यह है कि धनात्मक संख्या हम किसको कहते हैं। तो गौर कीजिएगा, धनात्मक संख्या हम किसे कहते हैं। क्या आप यहाँ पर अस्सी जानते हैं? क्या आप अस्सी जानते हैं? क्या आप पचासी जानते हैं? क्या आप सौ जानते हैं? यही तो है आपका क्या, धनात्मक संख्या। इसके जगह पर हम छोटा भी ले सकते हैं, बड़ा भी ले सकते हैं, और छोटा मध्यम सब हम यहाँ पर ले सकते हैं। तो यही तो है आपको क्या, धनात्मक संख्या। और इसे अगर आप छोटा लेना चाहते हैं तो आप इजीली यहाँ पर देखेंगे इसके जगह पर एक भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं, और हम तीन भी ले सकते हैं, और हम यहाँ पर चार भी ले सकते हैं। तो ये सब क्या है, यही सब तो है आपका धनात्मक संख्या। ओके, और इन सब को हम क्या कहेंगे, इन सबको भी हम कह सकते हैं धनात्मक पूर्णांक। अभी आपको यहाँ पर ख्याल नहीं रखनी, अभी मैं आगे बताऊंगा। तो ये क्या है, धनात्मक संख्या है जो कि एक से शुरू होगा और आप जहां तक ले जाएंगे वहां तक जाएगा, यानी अनंत तक। और अनंत, अनंत का जो सिंबल होता है कुछ इस प्रकार की होती है, आप यहाँ पर समझ सकते हैं, कुछ इस प्रकार की होती है। तो साथ ही क्या आपको समझ आई धनात्मक संख्या किसको कहते हैं? आपको अगर धनात्मक संख्या आ गया हो तो अब हम चलिए समझाते हैं आपको कि आखिर यह ऋणात्मक संख्या होता क्या है। ओके, तो चलिए अब हम समझते हैं ऋणात्मक संख्या। तो ऋणात्मक संख्या को इधर समझते हैं। क्या आपने ऐसा कभी अंक देखा है जैसे माइनस आठ, माइनस सात और माइनस छः? क्या आप कभी ये सब देखे हैं? जी हाँ, आप देखे हैं। देखिए आपको सब आता है पर यहाँ पर आप डरते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझेंगे तो माइनस आठ, माइनस सात और माइनस छः, ये सब को देखकर आपको क्या लग रहा है, ये सब क्या है? यही सब तो है आपके ऋणात्मक संख्या। और इसकी जगह पर बड़े संख्या भी ले सकते हैं, जैसे आप कह सकते हैं सौ, यहाँ पर ये क्या है, ये भी आपको ऋणात्मक संख्या है और इसके साथ साथ आप कुछ भी ले सकते हैं। क्या आपको ये मेरी बात समझ आई कि ऋणात्मक संख्या हम किसको कहेंगे? तो बस किसी भी संख्या के आगे आपको माइनस का चिन्ह लग जाएगा तो वो आपको कहलाएगा क्या, ऋणात्मक संख्या। अब इसके बाद आता है परिभाषा में कि तथा साथ ही जीरो के समूह कोई हम क्या कहते हैं, पूर्णांक कहते हैं। अब आपको ये समझना है, तीनों को अब एक साथ लिखेंगे तो आपका जो है ना पूर्णांक आसानी से बन जाएगा। जैसे यहाँ पर ये जीरो है और इसके बगल में हम एक और दो और इसके तीन और इसके चार और जाते जाते अनंत, और इसके इधर लिखेंगे आगे की ओर माइनस एक और माइनस दो और माइनस तीन। देखिए साथ ही आपको आता है पर आप डरते हैं, तो इन सभी को अगर हम मिला देंगे तो यही तो आपका हो जाता है क्या, यही तो है आपका क्या, पूर्णांक। अगर जीरो से आगे की साइड आएंगे तो ये आपको कहलाएंगे ऋणात्मक पूर्णांक, और जीरो से पीछे जाएंगे तो ये आपको क्या कहलाएंगे, धनात्मक पूर्णांक। क्या आपको मेरी बात समझ आई? धनात्मक पूर्णांक हम किसको कहेंगे कि जीरो से आगे यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, यानी आप जहां तक ले जाएंगे वो आपको कहलाएगा धनात्मक पूर्णांक। और ऋणात्मक पूर्णांक में भी माइनस एक, माइनस दो, माइनस आठ, माइनस नौ, माइनस पच्चीस, कुछ भी केवल और केवल माइनस में, तो ये आपको क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक है। और इन सभी को मिला देंगे ना तो आपको कहलाएगा क्या, पूर्णांक यहाँ पर कहलाएगा। तो क्या आपको पूर्णांक का परिभाषा समझ आया कि नहीं आया? अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो मेरे प्यारे साथी आप इसको इजीली लिख पाएंगे, ठीक है। तो क्या आपको समझ आई? अब मैं आपको और छोटा सा ट्रिक देता हूं जिससे आप पहचानेगा कि पूर्णांक हम और किसको किसको कहते हैं। जैसे अगर आपके सामने अगर कोई संख्या आ जाए पाँच पॉइंट छः, क्या यह पूर्णांक है? क्या यह पूर्णांक है? जी हाँ, बिल्कुल यह पूर्णांक नहीं है। ओके, और इसके साथ साथ अगर आपके सामने कुछ भी आ जाए, जैसे कि मानते हैं चार बटा आपको यहाँ पर तीन आ जाए, यानी भिन्न वाला कोई भी आपको संख्या आ जाए तो ये आपको पूर्णांक है। जी हाँ, ये पूर्णांक आपको नहीं है। और साथ ही दोस्तों अगर रूट वाला, जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिख दिया है रूट अंडर दो, क्या यह पूर्णांक है? जी हाँ, यह बिल्कुल नहीं है। ठीक है, पूर्णांक हम इसको ही कहते हैं, जैसे आप यहाँ पर इजीली समझ पाए हैं, ऋणात्मक संख्या एवं धनात्मक संख्या तथा जीरो साथ ही ये सब का समूह गाइस कहलाता है क्या, पूर्णांक आपको कहलाता है। तो आपको समझ आया कि नहीं आया यार? अगर आपको समझ आ गया हो तो यार video के नीचे ज़रूर लिखना, और ऐसे ही video के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और सब्सक्राइब कैसे करना है आप नीचे देख सकते हैं, video के नीचे लाल कलर का होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, तो मिलता है आपका भाई एक और नए video के साथ, और इससे ज़्यादा और भी video में आप देखेंगे तो यही आपको मिलेगा, बस इसके आगे पीछे उलट पुलट के दिया रहेगा, तो आपको घबरानी नहीं है, बस यही होता है पूर्णांक। चलिए मिलते हैं एक और नए video के साथ, तब तक के लिए बने रहें और जुड़े रहें, और कोई दिक्कत हो तो यार ज़रूर लिखना।